मैं संडे के दिन पहुँच जाता हूँ दिल्ली के चिड़ियाघर। पार्किंग में अपनी गाड़ी पार्क करने के बाद, थोड़े दूर चलने के बाद मैं एंट्री कर लेता हूँ अपने फ़ोन की मदद से। और वहाँ पे बहुत सारे और वहाँ पे डिफरेंट टाइप के लगे होते हैं कई जानवरों के पोस्टर और उनको देख के मैं बहुत खुश होता हूँ। और आगे जैसे ही जाता हूँ मुझे दिखता है कुछ हिरन के झुंड, जो मैं उनको देखते हुए और स्माइल करते हुए जाता हूँ। उसके बाद ये दिखता है हमडस मंकी, जो कि धूप ले ले रहा है और हमारे कैमरे से बहुत दूर है। और दूर दूर तक ना कुछ दिखाई देने के बाद फिर हम आगे बढ़ जाते हैं। और यहाँ दिखता है हिरन, सांभर हिरन, जो कि कुछ झुंड में टहल रहे हैं और कुछ आराम कर रहे हैं। उनको देखते हुए और कुछ पंक्तियाँ पढ़ के उनके बारे में मैं जैसे ही थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ, तभी मुझे दिखाई देता है हिरन की दूसरी प्रजाति। उनको देखने के बाद जैसे हम आगे कुछ दूर और चलते हैं और वहाँ हमें कुछ और डिफरेंट तरीके की प्रजाति की गाय दिखती है, जो उसे हम देखते हुए अपने कैप्चर करके आगे बढ़ते हैं, जहाँ के हमें एक दिखा देता है चिड़ियाघर में भालू, और वो नहा धो के अपने इधर से वहाँ टहलते हुए फिर हिमालयन कार्यालय भालू को बाय बाय टाटा करके आसमान में उड़ते हुए बाज को हेलो करके जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं, फिर वहाँ हमें दिखाई देता है शेर। शेर के बाड़े पे हम जब पहुँचते हैं, शेर मस्त अपना अकेले धूप ले रहा होता है, क्योंकि ठंड दिल्ली में कुछ ज़्यादा है। फिर हम कुछ आगे बढ़ते हैं, यहाँ दिखता है बाघ। ये बाघ अपना आराम से धूप ले रहा है, सबसे दूर रॉयल बंगाल लायन टाइगर, जो कि मस्त लोगों को देख के फिर इसका अपना अलग ही रहता है कि चलो सेल्फी ले लेते हैं और दर्शकों का मनोरंजन करते करते हैं। ये करने के बाद ये अपना चला जाता है धूप में आराम से, जहाँ कोई इसको डिस्टर्ब ना कर सके। चिड़ियाघर का मतलब होता है कि जानवर जो ख़त्म हो रहे हैं उनको बचा के रख सके। यहाँ पे दिखता है मगरमच्छ, जो ऐसे स्थान पड़ा जैसे मर चुका हो या किसी ने कुछ कह दिया हो। फिर उसके बाद जैसे हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ये भाई साहब चलने लग जाते हैं, कहते हैं रुको रुको कहाँ चल रहे हो, मिलते जाओ। फिर हम इनको टाटा बाय बाय करके जैसे हम थोड़ा सा आगे जाते हैं तो हमें दिखता है ये शुतुरमुर्ग शुतुरमुर्ग शुतुरमुर्ग।
और ये हर किसी दर्शक के पास जाते हुए फ़ोटो खिंचाते हुए और जैसे हम शुतुरमुर्ग को देखते हैं और हम टाटा बाय बाय चिड़ियाघर को बोल के कुछ यूँ निकलते हुए। Thank you so much. Subscribe करो, लाइक करो, कमेंट करो। Thank you guys.